Hello friends, welcome to Aavina knitting. आज देखिए बॉर्डर में एक बहुत ही प्यारा सा पैटर्न लेकर आई हूँ और जो बहुत ही सिंपल और आसान सा पैटर्न है देखिए, और बहुत खूबसूरत लगता है। इसे यहाँ पर मैंने दो कलर में बनाया है, आप चाहें तो इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा यूनिक सा बॉर्डर है और एकदम नया। तो चलिए फ्रेंड, इसको बनाना सीखते हैं आज। इसको बनाने के लिए देखिए हमें इवन नंबर में फंदे लेने हैं, यानी कि चार चार के जोड़े में हमें फंदे लेने हैं। कोई फंदा भी यहाँ हम एक्स्ट्रा नहीं रखेंगे, सिर्फ चार चार के मल्टीपल से हम फंदे लेंगे। तो आप किसी भी प्रोजेक्ट में इस बॉर्डर को बनाएं तो चार चार के हिसाब से फंदे लें और कोई भी फंदा एक्स्ट्रा ना रखें, तो आपका ये बॉर्डर बिल्कुल फिट आएगा। ये देखिए, और ये चार सिलाई, चार चार सिलाई में हमारा चलता है, यानी कि चार सिलाई में हमारा बॉर्डर कंप्लीट होता है। उसके बाद आप जितना भी चाहें अपने बॉर्डर की जितनी भी लंबाई आपको रखनी है आप रख सकते हैं। और ये राइट साइड से स्टार्ट होगा। तो चलिए फ्रेंड, इसको बनाना सीखते हैं। इसको बनाने के लिए देखिए मैंने चार चार के हिसाब से यहाँ फंदे लिए हैं, तो टोटल ये हमारे बीस फंदे हैं राइट साइड। यहीं से हम पैटर्न को स्टार्ट करेंगे। देखिए ध्यान से देखिएगा। देखिए एक फंदा स्टार्ट में हम स्टिच का सीधा बुन लेते हैं। देखिए दो फंदे और हम सीधे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे। देखिए दो फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। लास्ट के तीन फंदे, यानी कि दो फंदे हमारे डिज़ाइन के और एक फंदा स्टिच का, ये तीनों फंदे भी हम सीधे बुनकर सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए आ जाते हैं उल्टी सिलाई में, तो जैसे फंदे हमें नज़र आएंगे वही बुनने हैं हमें। तीन फंदे ये स्टार्टिंग में हमारे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। तो पूरी सिलाई हमें ऐसे ही रिपीट करते हुए बुननी है। लास्ट में हमारे पास तीन फंदे आएंगे, तीनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए अब आ जाते हैं सीधी सिलाई में, तो हम यहाँ पर एक और कलर ऐड करेंगे, यानी अगर अपना सेकंड कलर यहाँ पर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने सेकंड कलर में रेड कलर लिया है, आप जो भी चाहें वो ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, पहला फंदा स्टिच का हम बुनेंगे और दो फंदे और हम यहाँ पर सीधे बुनेंगे। देखिए अब दो फंदों को हम ये जो उल्टे वाले फंदे हमारे, इन दो फंदों को हम ऐसे ही बगैर बुना उतार देंगे, देखिए। और ये देखिए दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, दो फंदे बगैर बुने उतार देंगे। ये बात ध्यान रखिएगा कि सीधे फंदे हमें बुनने हैं और जो दो फंदे बगैर उल्टे हैं, जो दो फंदे उल्टे हैं, इन्हें हमें बगैर बुना उतारना है। तो देखिए इसी तरीके से हम पूरी सिलाई बुनेंगे, दो फंदे बुनेंगे, दो फंदों को हम स्लिप कर देंगे, दो फंदे बुनेंगे, दो फंदे स्लिप कर देंगे। अब ये लास्ट के तीन फंदे हैं, इन्हें बुन लेंगे। ये देखिए इस तरीके से आ जाते हैं उल्टी सिलाई में। उल्टी सिलाई में देखिए जैसे फंदे नज़र आ, जो फंदे बुनने हैं वो बुन लेंगे, यानी कि ये तीन फंदे बुनेंगे और जो फंदे हमारे ये स्लिप के हैं इन्हें हम ऐसे ही उतार देंगे बगैर बुना। दो फंदे बुनेंगे, दो फंदे स्लिप कर देंगे, दो फंदे बुन लेंगे। ये देखिए दो फंदे स्लिप कर देंगे, यानी कि निट टू स्लिप टू। ये देखिए अब देखिए ध्यान से देखिएगा, सीधी सिलाई, ये कलर यहीं पर छोड़ देंगे और अपने फर्स्ट वाले कलर से, वाइट कलर से तीन फंदे बुनेंगे सीधे, दो फंदे ये उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे और लास्ट के तीन फंदे ये सीधे बुन लेंगे। ये देखिए उल्टी सिलाई फिर से और ऐसे ही बुनेंगे जैसे फंदे नज़र आएंगे। तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे और लास्ट के तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे। तो ये सिलाई देखिए यहीं पर कंप्लीट हो गई। आ जाते हैं सीधी सिलाई में। तो बार बार यही रिपीट करते जाएंगे। तो जब हम बार बार इन्हीं सिलाइयों को ऐसे ही रिपीट करेंगे, देखिए एक बार और देखिएगा, एक बार फिर से मैं आपको दिखा देती हूँ। तीन फंदे हम रेड कलर से सीधे बुनेंगे, दो फंदों को बगैर बुना उतार देंगे, दो फंदे बुनेंगे, दो फंदों को बगैर बुना उतार देंगे, दो फंदे बुनेंगे, दो फंदे बगैर बुने उतार देंगे, दो फंदों को बुन लेंगे, दो फंदे बगैर बुने उतार देंगे, और ये तीन फंदे बुनेंगे। ये देखिए, तो बार बार ऐसे ही रिपीट करते जाएंगे और जब हम बार बार रिपीट करेंगे तो हमारा बॉर्डर का डिज़ाइन देखिए इस तरीक़े से बनकर आएगा और बहुत ही प्यारा और सुंदर सा बॉर्डर लगता है ये। आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा ये बॉर्डर का सिंपल सा डिज़ाइन? अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आऊँगी फिर से एक नए पैटर्न के साथ आपके ख़िदमत में। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।